नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम सॉल्व करेंगे चैप्टर थ्री के एटीन क्वेश्चन। तो चलिए ये जो Examplar Solutions है वो कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमें दिया गया है पिक द सिंथेटिक फाइबर। हमें क्या करना है, सिंथेटिक फाइबर को पिक करना है इनमें से। सिंथेटिक कौन सा है? कॉटन, जूट, नाइलॉन और वूल। हमें पता है जो नाइलॉन होता है वो सिंथेटिक फाइबर होता है। Which of the following is a source of rayon? Rayon का सोर्स कौन सा होता है? तो रेयोन कहाँ पर से निकलता है, किस तरह से बनाया जाता है? तो वुड पल्प से रेयोन को बनाया जाता है। उसके बाद polycoat is obtained by mixing. Polycoat को किस तरह से जो है बनाया जाता है? तो यहाँ पर नाइलॉन और वूल को, या नाइलॉन और कॉटन को, या पॉलिएस्टर और वूल को, या फिर पॉलिएस्टर और कॉटन को। तो पॉलीकोट है, देखिए नाम ही पॉलीकोट, यानी कि पॉलिएस्टर और कॉटन को मिलाकर इसको बनाया जाता है। Which is a thermosetting plastic? इनमें से थर्मोसेटिंग प्लास्टिक कौन सी है तो वो हमें बतानी है। यानी कि एक बार अगर हम उसको हीट देंगे तो वो जो है उसको शेप देकर दोबारा हम उसको कोई शेप नहीं दे सकते, वो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होती है। तो फोर्थ का जो आंसर रहेगा वो हमारे पास रहेगा जो मेलामाइन होती है वो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है। The material similar to silk in appearance is, जो सिल्क से अपीयरेंस करता है यानी कि सिल्क की तरह हमें प्रतीत होता है वो कौन सा मटेरियल है इनमें से अगर हम देखें तो वो होता है हमारा रेयोन। जो रेयोन होता है वो सिल्क की तरह का ही दिखता है, हमें अपीयर होता है। The most suitable material for the preparation of handles of cooking utensil. अब कुकिंग यूटेंसिल के हैंडल किसके साथ बनाए जाते हैं ताकि वो मेल्ट ना हो, हीट का कोई फ़र्क ना पड़े उन पर, तो इस तरह के जो मटेरियल है उसके लिए चूज़ किया जाता है। तो वो जो है बैकेलाइट का होता है, बैकेलाइट का, तो इसलिए जो है बैकेलाइट के बनाए जाते हैं। Which of the following is not a common property of plastic? कौन सी कॉमन प्रॉपर्टी नहीं है प्लास्टिक की? नॉन रिएक्टिव तो होते हैं, ड्यूरेबल भी होते हैं, काफ़ी लंबे समय चलते हैं, लाइट इन वेट हल्के भी होते हैं, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, तो ये नहीं होता। ये प्लास्टिक जो है अच्छा कंडक्टर नहीं है, या कहें कि एक इंसुलेटर की तरह ये काम करता है हीट का और जो करंट है उसका। Which of the following represent the correct match for items in column A? Column A में कुछ आइटम दी गई हैं और कॉलम बी में कुछ आइटम्स दी गई हैं। तो यहाँ पर हमें करेक्ट मैच बताना है कि कौन सा जो है किसका जो है करेक्ट मैच बनता है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें दिया गया है नाइलॉन है और यहाँ थर्मोप्लास्टिक है, पीवीसी है, थर्मोसेटिंग है, बैकेलाइट है, फाइबर है। तो यहाँ पर कुछ आंसर हमें दिए गए हैं वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो नाइलॉन होता है अगर हम बात करें तो नाइलॉन तो फाइबर होता है, और जो पीवीसी है वो क्या होता है, वो थर्मोप्लास्टिक हो गया। और बैकेलाइट क्या होगा, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक हो गया, यही होगा। यानी कि हमारे पास आंसर क्या आता है, पहले के लिए थर्ड है, सेकंड के लिए जो है हमारे पास फर्स्ट है, और थर्ड के लिए ये हमारे पास सेकंड है। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। तो यहाँ पर इसके आंसर दिए गए हैं। तो हमारा जो यहाँ पर आंसर बनता है वो क्या है, वो है बी, यानी कि फर्स्ट के लिए जो थर्ड था, सेकंड के लिए फर्स्ट और थर्ड के लिए second. Which of the following groups contain all synthetic substance. अब हमें ये बताने हैं कि कौन सा ग्रुप जो है ऑल सिंथेटिक सब्सटेंस इनमें से कैरी करता है। नायलॉन, टेरिलीन, वूल, ये तो नेचुरल हो गया। कॉटन जो है पॉलीकोट रेयॉन, तो यहाँ भी नेचुरल आ गया। अगर सी को देखें यहाँ पर पीवीसी, पॉलीथीन और बैकेलाइट, ये सारे ही सिंथेटिक हैं। तो इसका आंसर ये रहेगा। The material which is commonly used for making kitchen container, kitchen container बनाने के लिए किसका यूज़ किया जाता है, तो वो होता है हमारे पास पीईटी। तो इसका जो है यूज़ किया जाता है किचन कंटेनर बनाने के लिए। नेक्स्ट ले लेते हैं हम जो वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन है। Cotton is a natural polymer, what is its chemical name. जो कॉटन है उसका केमिकल नेम क्या है, तो कॉटन को हम बोलते हैं सेल्यूलोज। तो इसका जो केमिकल नेम है ये होता है सेल्यूलोज, तो याद रखना है। A synthetic fibre which looks like silk, silk की तरह कौन सा दिखता है, हमें पता है रेयॉन दिखता है। और उसको किस तरह से ऑब्टेन किया जाता है, chemical treatment of wood pulp, wood pulp से लिया जाता है, ये भी रेयॉन हो गया, इसका भी answer. It is therefore known as artificial silk, what is the common name, तो इसका जो नाम है वो क्या होता है, रेयॉन इसका नाम है। Terrycot is made by mixing two type. अब यहाँ पर देखिए टेरीकोट यानी कि इसको हम किससे बनाएंगे, जैसे पॉलीकोट था इस तरह से यहाँ टेरीकोट है, इसको टेरिलीन और कॉटन से बनाया जाता है, तो इसलिए इसका ये नाम रखा गया है। तो टेरिलीन प्लस जो कॉटन है इन दोनों से इसको बनाया जाता है, इनको मिक्सिंग करके इसको बनाया जाता है। नेक्स्ट ले लेते हैं, plastic article are available in all position possible shapes and sizes, can you tell why. अब प्लास्टिक के आर्टिकल होते हैं हर एक शेप और साइज़ में अवेलेबल हो जाते हैं हमें, ऐसा क्यों है? क्योंकि प्लास्टिक को हम जो है थोड़ा सा हीट देकर उसके किसी भी शेप में उसको ढाल सकते हैं, तो इसीलिए ये जो है इजीली मोल्डेबल है। तो आप इसको ऐसे बोलेंगे कि ये मोल्डेबल मटेरियल है, थोड़ा सा हीट दिया और इसको हम मोल्ड कर सकते हैं किसी भी शेप में, तो इसलिए इसके सारे आर्टिकल हमें लगभग देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्या है, plastic is used for making a large variety of article, यानी कि प्लास्टिक जो है बहुत सारे आर्टिकल बनाने के लिए यूज़ की जाती है जो डेली यूज़ के होते हैं, और ये जो आर्टिकल होते हैं काफ़ी अट्रैक्टिव भी होते हैं।
बट ये एडवाइस किया जाता है कि हमें प्लास्टिक का यूज़ नहीं करना चाहिए, और ऐसा क्यों कहा गया है? अब देखिए जो प्लास्टिक होती है इसका सीधा सा अगर हम मतलब देखें तो ये नॉन बायोडिग्रेडेबल होती है। नॉन बायोडिग्रेडेबल का मतलब है कि ये ने-, नेचर के साथ जो है नेचर, नेचुरल तो है नहीं, तो इसलिए जो टाइम के साथ कहें नेचर इसको जो है डिग्रेड नहीं कर पाता, तो इसीलिए ये पड़ी रहती है कई हज़ारों सालों तक। तो इसलिए जो है इसका यूज़ कहते हैं कि कम से कम करना चाहिए, क्योंकि एक तरह का एनवायरनमेंट पोल्यूशन ये फैलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। Why is not advisable to burn plastic and synthetic fibre? Plastic और सिंथेटिक फाइबर को क्यों नहीं बर्न करना चाहिए? क्यों? क्योंकि एयर पोल्यूशन फैलाती है, इससे जो है पॉइजनस गैसेस निकलती हैं। तो एयर पोल्यूशन का जो मेन, अ, काम है, अगर हम इसको जलाएंगे तो एयर पोल्यूशन ये पैदा करेगी, पॉइजनस गैसेस जो है बहुत सारी इससे निकलती हैं, तो इसलिए इनको जलाना नहीं चाहिए। Select the article from the following list which are biodegradable. Biodegradable यानी कि नेचर के टाइम के साथ जो है वो जो है कंज्यूम हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, तो वो कौन से हैं? तो पेपर, पेपर तो हो जाता है, तो ये हो गया। उसके बाद वुलन क्लोथ, ये भी नेचुरल है, तो नेचुरल सारी चीज़ें हो जाती हैं जो बायोडिग्रेडेबल नेचर की होती हैं ये। उसके बाद सी जो है प्लास्टिक बैग, तो ये नहीं होता। उसके बाद जो वुड है, वुड हो जाता है क्योंकि नेचुरल है। एल्युमिनियम कैन, एल्युमिनियम कैन नहीं होता क्योंकि मेटल का हो गया। और पील्स ऑफ वेजिटेबल्स, अब वेजिटेबल है, नेचुरल है, तो ये हो जाता है। तो यानी कि ए बी सी और एफ ये जो हैं बायोडिग्रेडेबल नेचर के हैं। A bucket made of plastic does not rust like a bucket made of iron, why? जो प्लास्टिक होती है वो नॉन रिएक्टिव होती है, यानी कि वो रिएक्शन नहीं करती। नॉन रिएक्टिव होने के कारण से इसके ऊपर रस्ट नहीं लगता, तो ये एयर के साथ पानी के साथ रिएक्ट ही नहीं करती, तो इसलिए इसके ऊपर रस्ट नहीं लगता। तो इसलिए जो एक आयरन की अगर बकेट है उस पर रस्ट लग जाएगा क्योंकि वो रिएक्टिव है एयर और जो वाटर के मॉलिक्यूल है मॉइस्चर के साथ, लेकिन प्लास्टिक नहीं है, तो इसलिए इसके ऊपर रस्ट नहीं लगता। तो इसके कुछ क्वेश्चन थे हमने लिए। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।